Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन यानी AIBE 18 के बारे में। और AIBE 18 के बारे में जो हाई कोर्ट का महत्वपूर्ण फैसला आया है उस फैसले के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो पहला इशू यही है कि क्या एलएलबी फाइनल ईयर वाले जो स्टूडेंट हैं वो इस बार एआईबी परीक्षा में बैठ पाएंगे कि नहीं बैठ पाएंगे। और दूसरा इशू यह है कि क्या एआईबी की जो परीक्षा है ये टलेगी, यानी कि इसकी डेट आगे बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी। तो सारी बातें जो है इस वीडियो में हम लोग करेंगे, आखिर मामला क्या है और ये मामला जो है हाई कोर्ट में क्यों पहुंचा और हाई कोर्ट ने क्या निर्णय दिया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर कोई प्रश्न आपके हैं, कोई सवाल है, कोई समस्या है तो उसको आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये मामला है तेलंगाना की। तेलंगाना के जो है उस्मानिया यूनिवर्सिटी के एक एलएलबी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, जिन्होंने फाइनल ईयर की परीक्षा जो है चौदह आठ दो हज़ार तेईस को दिया था। उसके बाद से जब इन्होंने फाइनल ईयर का एग्ज़ाम दे लिया, तब जो है इन्होंने जो है एक जो है रिप्रेजेंटेशन दिया था बार काउंसिल ऑफ इंडिया को, जो कि वहाँ पे पेंडिंग था, वहाँ से डिसाइड नहीं हो पा रहा था। इसके बाद ये जो है हाई कोर्ट का रुख करते हैं और हाई कोर्ट में इसके इनके जो कुछ तर्क थे जिसको मैं आपको बताना चाहता हूँ। उनका ग्रीवांस ये था कि सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया था, आपको पता है bar council of India versus Bonni Foi law college का जो एक जो लैंडमार्क जजमेंट आया था, और इसी जजमेंट में ये कहा गया था कि एआईबी की परीक्षा कंटिन्यू रहेगी, इस पर कोई रोक नहीं लगेगी। लेकिन उस जजमेंट में बहुत सारी चीज़ें जो है सुप्रीम कोर्ट ने बीसीआई को तय करने के लिए कहा था कि आप इस पर जो है कमेटी गठित करिए, कुछ निर्णय लीजिए। तो उसी निर्णय का हवाला देते हुए छात्र का ग्रीवा-, ग्रीवांस था कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट यानी कि bar council of India versus Bonni Foi law college का अपालन करते हुए, यानी कि उसका पालन नहीं करते हुए एलएलबी लास्ट ईयर या लास्ट सेमेस्टर के छात्रों को एलिजिबिलिटी का मौका दिए बिना बीसीआई के द्वारा सोलह आठ दो हज़ार तेईस को एआईबीई का शेड्यूल घोषित कर दिया गया है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ है।
इनका ये तर्क था, जो स्टूडेंट थे एलएलबी के फाइनल ईयर के उस्मानिया यूनिवर्सिटी के, उनका ये कहना था कि जो Bar Council of India versus Bonni Foi Law College में जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, उस जजमेंट के खिलाफ जाते हुए बीसीआई ने 16 आठ 2023 को जो है एआईबी का शेड्यूल जारी कर दिया है, जिससे लाखों छात्रों का भविष्य प्रभावित हो रहा है जो कि फाइनल ईयर के छात्र हैं। बीसीआई के वकील ने जवाब में कहा कि सुप्रीम कोर्ट के उपरोक्त मामले में दिए गए निर्णय का पालन करते हुए, यानी उपरोक्त मामलों का मामलों का मतलब जो है Bar Council of India versus Bonni Foi Law College के मामले में दिए गए निर्णय का पालन करने के लिए बीसीआई ने एक कमेटी गठित की है। बीसीआई के वकील ने कोर्ट को बताया कि बीसीआई ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर दी है जो कि सुप्रीम कोर्ट के रिकमेंडेशन की परीक्षण करेगी, यानी जो सुप्रीम कोर्ट ने जो रिकमेंडेशन दिया था उसका एग्जामिन करेंगे, उसके लिए एक कमेटी हमने गठित कर दी है। कोर्ट में ये जो है बीसीआई के वकील द्वारा बताया गया। कोर्ट ने अंत में जो है जो हाई कोर्ट है उसने बीसीआई को ये निर्देशित किया कि वह पिटिशनर के रिप्रेजेंटेशन पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आलोक में दो हफ्ते में निर्णय पारित करे। यानी जो पिटिशनर का ग्रीवांस था, जो उन्होंने रिप्रेजेंटेशन दिया था बीसीआई के समक्ष, बार काउंसिल ऑफ इंडिया के समक्ष, तो कोर्ट ने यह कहते हुए मामले को निस्तारित कर दिया कि जो पिटिशनर ने रिप्रेजेंटेशन बीसीआई को दिया है उस पर बीसीआई दो हफ्ते में निर्णय ले, और वो भी निर्णय जो लेगा वो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है बोन्नी फोई लॉ कॉलेज, उसके लाइट में आपको निर्णय लेना है और दो हफ्ते में डिसाइड करना है पिटिशनर के जो रिप्रेजेंटेशन है उसको। और ये कहते हुए जो है जो हाई कोर्ट है उसने जो है पिटिशन को डिस्पोज्ड ऑफ कर दिया। यानी कि अब जो ग्रीवांस था, जो पिटिशनर है उनका जो जो रिप्रेजेंटेशन था उस पर अब जो है बीसीआई को दो हफ्ते में निर्णय लेना है कि वो क्या करेगी। बीसीआई उनको मौका देगी, यानी कि जो एलएलबी फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट हैं क्या उन्हें AIBE 18 में बैठने का मौका देगी या नहीं देगी, ये दो हफ्ते में डिसाइड करने का समय जो है हाई कोर्ट ने उनको दिया है। अब दो हफ्ते के अंदर क्या होता है ये आगे पता चलेगा, लेकिन जिस तरीके से <clears throat> ये मामला हाई कोर्ट पहुंचा है तो कहीं ना कहीं मे बी जो AIBE 18 का जो डेट है वो आगे थोड़ा बढ़ जाए, एग्ज़ाम की जो तिथि है वो बढ़ जाए, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता है, मे बी कुछ भी हो सकता है। लेकिन आप सभी लोग AIBE 18 की परीक्षा मान के चलिए उनतीस अक्टूबर को ही होगी, उसकी तैयारी करते रहिए।
इस तरह के मामले लगातार आप जब भी AIBEexam जब शुरू होते हैं, जब फॉर्म आते हैं, तो इस तरह के लगातार मामले कोर्ट के सामने आते हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन आप लोग परीक्षा की तैयारी में लगे रहिए और साथ ही साथ परीक्षा से संबंधित अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। AIBE18 से संबंधित लेटेस्ट जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो पे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।